नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं nflox tz tablet के बारे में। इस टैबलेट के फ़ायदे जानेंगे, नुकसान जानेंगे, इस्तेमाल करने का तरीका जानेंगे और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल करना चाहिए ये भी इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna Doctor Raj को कीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे भी ऑल पे टच करना ना भूलेगा। तो दोस्तों, nflox tz tablet आती है लेबोरेट कंपनी की और इसका एमआरपी है निन्यानवे रुपये, यानी कि सौ रुपये का यह पत्ता आपको देंगे दस गोलियों का। लेकिन ये जेनरिक प्रोडक्ट है तो आप उनको बोल सकते हैं कि हमें थोड़ा कम प्राइस लगाएं, ठीक है। तो इसमें जो सॉल्ट है वो है norfloxacin and tinidazole. Norfloxacin इसमें चार सौ एम जी है और Tinidazole इसमें छः सौ एम जी है एक गोली के अंदर, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों, इसका उपयोग पेट की इन्फेक्शन, यूरिन इन्फेक्शन, दस्त, पेचिस, आंतों में इन्फेक्शन हो जाना, पेशाब में जलन हो जाना, सूजन आना, यौन संक्रमण हो जाना और अंदरूनी ज्वर। वैसे ज़्यादातर इसका ज्वर में तो नहीं किया जाता है, वैसे पेट की इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए, यूरिन इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इसका इसका इस्तेमाल किया जाता है। और मसूड़ों या दांतों में कोई इन्फेक्शन हो गया है तो भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और अगर दोस्तों दस्त पेचिस बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और ठीक नहीं हो रहे हैं तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन साथ में आपको और भी टैबलेट खानी पड़ेगी, जैसे कि इंटेरोकोनाल, लोपरामाइड, मेफ्टल स्पास, इसका भी इस्तेमाल कीजिए साथ में, ताकि आपको जल्दी आराम मिल सके। और साथ में आप एसिलॉक टैबलेट का भी इस्तेमाल कीजिए ताकि इसकी वजह से गैस वगैरह पेट में ना बने, क्योंकि इसको लेने से कई लोगों को गैस बन जाती है पेट में और उन्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। दस्त दस्त वगैरह पेचिस तो ठीक हो जाते हैं लेकिन गैस बन जाती है। और इसका इस्तेमाल आप किसी भी प्रकार के दस्त को ठीक करने के लिए कर सकते हैं। देखिए, प्रकार में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कई लोगों को मरोड़ पड़ के होते हैं दस्त, ठीक है, बहुत ज़्यादा। कईयों को वैसे ही छुट्टा दस्त हो जाते हैं बिल्कुल, और कईयों को खून आने लगता है दस्त, कोई को पस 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 आती है दस्त में, ठीक है, पेचिस में। तो किसी भी प्रकार के अगर दस्त हैं, चाहे खून वाले हों चाहे पस वाले हों, तो उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर पेट में कोई भी इन्फेक्शन हो गई है, आंतों में इन्फेक्शन हो गई है दस्त की वजह से, या वैसे कोई इन्फेक्शन हो गई है, तो आप इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह से या फार्मासिस्ट की सलाह से इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। इसकी जो डोज़ होती है सुबह शाम खाना खाने के बाद दी जाती है। और साथ में जो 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 मैंने कॉम्बिनेशन बताए हैं आपको वो भी दे सकते हैं, ठीक है, वो भी दिए जाते हैं। और इसे प्रेगनेंसी वगैरह में नहीं देना चाहिए। अगर किसी को प्रेगनेंसी है, चाहे वो एक महीने की हो या सात सात महीने की, आठ महीने, नौ महीने की, कितने भी महीने की हो प्रेगनेंसी, उसमें इसे नहीं दे सकते हैं। और ब्रेस्ट फीडिंग जो मदर होती हैं वो भी इसका इस्तेमाल नहीं कर सकती हैं, उसे भी डॉक्टर मना करते हैं उनको भी देने को, ठीक है।
और <clears throat> इसका लगातार तीन दिन तक इस्तेमाल किया जाता है और ज़्यादा अगर इन्फेक्शन हो तो सात दिन तक भी इस्तेमाल करने को बोलते हैं डॉक्टर, ठीक है। तो वो पेशेंट की कंडीशन के ऊपर डिपेंड होता है कि उसे कितनी इन्फेक्शन है अंदर, तो वो डॉक्टर आपको चेक करके बताएंगे, ठीक है। तो ये तो इसकी डोज़ होगी। अब इसके साइड इफ़ेक्ट जान लेते हैं। तो दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट जो देखे गए हैं, इसको लेने से क्या होता है कि मुंह में छाले हो जाते हैं कई लोगों को, ठीक है, और कब्ज़ बन जाती है पेट में, लैटरिन नहीं उतरती है, इतनी ज़्यादा जाम हो जाती है अंदर कि उन्हें शौच जाने में बहुत दिक्कत होती है, बहुत ज़ोर लगाना पड़ता है। तो ऐसे में आप साथ में ऐसी लोग इसके इसके साथ ज़रूर इस्तेमाल करना ताकि आपको गैस ना बन सके, ना कब्ज़ बन सके, ठीक है। और इसको लेने से पेट में गैस भी बन जाती है कई लोगों को, ठीक है, तो वो मैंने पहले ही बता दिया आपको। और सिर दर्द हो जाता है, मुंह का स्वाद बदल जाता है और पूरे शरीर में खुजली भी हो सकती है इसको लेने से। जब रिएक्शन होता है तब ये नुकसान का मतलब यही होता है कि रिएक्शन होना, ठीक है। तो अगर आपको इनमें से कोई भी दिक्कत लगती है पहली गोली लेने से तो आप इसे बंद करके अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।